Mata Rani आपसे ये कहने आई है, मेरे बच्चे क्या सोच रहे हो? अपने जीवन में बाधाओं से, कठिनाइयों से क्या तुम भयभीत हो गए हो? क्या तुम अपने जीवन से तंग आ गए हो? तो क्यों कहते हो ऐसा कि हे भगवान मुझ पर कृपा कब करोगे, मेरा नसीब ही खराब है, पता नहीं मेरी किस्मत में कब तक दुख लिखा है। ऐसा आज के बाद कभी मत कहना मेरे बच्चे। क्या तुम्हें अपनी माँ की शक्तियों पर संदेह है? मैंने तुम्हारे किस्मत को रचा है, मैंने बनाई है इस सृष्टि को और मैंने तुम्हें बनाया है। जो कठिन दिन है तुम्हारे जीवन में वो तुम्हारे ही किए कर्मों का छोटा सा फल है, लेकिन ये दिन एक समान नहीं रहने वाले हैं। जैसे सुख नहीं ठहरता वैसे ही तकलीफ भी नहीं ठहरती है। एक समय सारे दिन आते और जाते रहते हैं। इसीलिए मेरे बच्चे अपनी सोच को सकारात्मक रखो, अपने धैर्य को और ज़्यादा बढ़ाओ। जब कठिनाइयाँ बढ़ती हैं जीवन में, तकलीफ बढ़ते हैं, तो समझो एक नया सवेरा अब दूर नहीं है। सुख की घड़ी बस तुम्हारे दरवाजे पर दस्तक देने ही वाली है। मैंने तुम्हारा कल बहुत ही सुनहरा बनाया है। तुम्हें आने वाले समय में कोई भी कठिनाई, कोई भी संकट नहीं होने वाली है। तुम्हारे जीवन में अपार धन की वर्षा करूंगी। तुम्हारे लिए सफलता के सारे द्वार मैं खुद स्वयं अपने हाथों से खोलूंगी। मेरे बच्चे, मैंने ही अपने हाथों से तुम्हारी तकदीर लिखी है, इसीलिए अपनी माँ की शक्तियों पर संदेह करना छोड़ दो। तुम मुझे बहुत विशिष्ट हो, तुम मेरे लिए अति प्यारे हो और तुम जो नेकी का कार्य करते हो, किसी से झूठ नहीं कहते, दूसरों का भला करते हो, मैं उन सब कर्मों का फल तुम्हें देने जा रही हूँ। मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है मेरे बच्चे, खुश रहो।